नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 11th of APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा आर्टिकल प्लेस एंड न्यूज़ से संबंधित है। क्यों न्यूज़ में सेनेगल के नए राष्ट्रपति बने? कौन राष्ट्रपति बना सेनेगल का? इनका नाम है बिसेरियो डियोमोय फे। ये व्यक्ति है ना, ये कुछ टाइम पहले जेल में थे, ठीक है। उसके बाद में प्रेसिडेंट टू प्रेसिडेंसी, कुछ टाइम जेल में थी, उसके बाद में इलेक्शन हुए सेनेगल में और ये अभी सेनेगल के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। तो ये न्यूज़ में थे। अब इनके बारे में देखो, प्लेस इन न्यूज़ तो इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बहुत इनके बारे में नाम याद रख सकते हो तो रख लेना। कोई स्टेट पीसीएस वगैरह का या फिर कोई ऐसा नज़दीक एग्जाम उसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सेनेगल के नए राष्ट्रपति कौन बने, तो इनका नाम है बिसेरियो डिजोमोय फे, इनका नाम है। सेनेगल की लोकेशन हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाती है। लोकेशन के बारे में बात करें, ये अफ्रीकन कंट्री है, यहाँ पर लोकेटेड है सेनेगल, वेस्ट अफ्रीका में लोकेटेड है। सेनेगल के मेंबर कंट्री के जो नेबरिंग कंट्री है, पड़ोसी देश है जिसे बाउंड्री लगती है, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये है मॉरिटानिया, माली, गिनी, गिनी बिसाऊ और गैम्बिया, इससे सेनेगल की बाउंड्री लगती है। इन देशों के बारे में पता होना चाहिए। पांच देशों से सेनेगल की बाउंड्री लगती है, Mauritania, Mali, Guinea, Guinea Bissau और गैम्बिया। गैम्बिया की बाउंड्री है ना, ये सेनेगल के अंदर एक देश है, ठीक है। सेनेगल लैंड कंट्री नहीं है, ये है ना नॉर्थ अटलांटिक ओशियन है, वहाँ पर इसकी बाउंड्री लगती है। ये डेकार इसकी कैपिटल है। सेनेगल की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है वाडा के बारे में। क्यों न्यूज़ में है? इंडिया ने है ना अभी टॉप कर लिया, तीन देशों में आ गया इंडिया शामिल हो गया, जहाँ पर डोपिंग बहुत ज़्यादा की जाती है, डोपिंग ऑफेंसेस बहुत ज़्यादा है। किसकी रिपोर्ट में आया ये? ये एंटी डोपिंग रिपोर्ट में आया जो कि वाडा रिलीज करती है। अब बात कर लेते हैं, ये देखो पहली रसिया, टर्की और इंडिया। इंडिया तीसरे नंबर पे आया जहाँ पर सबसे ज़्यादा डोपिंग की जाती है। डोपिंग क्या होता है उसके बारे में देख लेते हैं। डोपिंग होता है ड्रग्स एक प्रकार का होता है, मतलब कोई भी एथलीट होता है जो खेल खेलने जाता है, जो ठीक है ओलंपिक्स वगैरह में जाते हैं, तो वो वहाँ पे इतना परफॉर्म नहीं कर पाएगा। वो परफॉर्म क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि वहाँ बाहर बहुत ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता होती है, इतना कोई व्यक्ति नेचुरल नहीं कर सकता। इसलिए क्या किया जाता है उसे, या तो वो इंजेक्शन लेता है या कोई ड्रग्स टेबलेट्स वगैरह लेता है। इसके कारण उनकी एनर्जी बढ़ जाती, उनका जो काम करने का जो ड्यूरेशन है, टाइमिंग है, वो बढ़ जाती है। इसलिए वो ड्रग्स लेते हैं, डोपिंग करते हैं, इसे डोपिंग कहा जाता है। ड्रग्स या इंजेक्शन इस प्रकार से ली जाता है, इसे डोपिंग कहा जाता है। तो ये है ना इन देशों में बहुत ज़्यादा ली जाती है। इससे क्या होता है, खेल करने जो खेल खेलने की क्षमता होती है बढ़ जाती है, उनकी ताकत बढ़ जाती है, वो और एक्स्ट्रा टाइम तक काम कर सकते हैं। आपने मूवी वगैरह में देखी, एक्टर वगैरह लंबे समय तक काम नहीं कर सकते, इसलिए वो वो भी ड्रग्स लेते हैं। तो वैसे खेल में भी होता है, बट ये इलीगल है, इससे नुकसान बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इसको बैन कर दिया है। जो भी ड्रग्स लेता है उसको बैन कर दिया जाता है। जैसे रसिया को बैन कर दिया गया था ओलंपिक्स में, क्योंकि वहाँ पर ड्रग्स लिए गए थे, तो रसिया को ओलंपिक्स में भाग लेने के लिए चार साल के लिए बैन कर दिया था। अब ये कौन करता है? ये वाडा के द्वारा किया जाता है। वाडा की फुल फॉर्म है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, वाडा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी। ये चीज़ वाडा के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन भी पता होनी चाहिए। वाडा इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी। ये एक इंटरनेशनल इंडिपेंडेंस एजेंसी है, यानी स्वतंत्र एजेंसी है, अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्र एजेंसी है जो फ्रीली काम करती है। इसका काम है जो खेल होता है ना, गेम होते हैं, वो कि डोपिंग फ्री होनी चाहिए, वहाँ पर डोपिंग का यूज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। इसे फंड कौन करता है? इसे फंड जो अलग अलग एजेंसी होती है, अलग अलग वर्ल्ड की गवर्नमेंट है, उनके द्वारा इसे फंड किया जाता है।
ये आपको पता होना चाहिए। वर्ल्ड की अलग अलग सरकारों द्वारा अलग अलग जो अथॉरिटी होती है उनके द्वारा इसे फंड किया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है एंटी डोपिंग नियम होते हैं उनको बनाना, मतलब जो डोपिंग से विरोधी नियम होते हैं उनको बनाना, इसके लिए नीतियाँ बनाना और इसके लिए काम करना, ये पूरा इसका उद्देश्य है। और और क्या क्या काम करती है? रिसर्च को प्रमोट करती है, डोपिंग के खिलाफ जो मामले हैं उसको देखती है, साथ ही साथ एजुकेशन को प्रमोट करती है, इसके लिए नियम बनाती है, निगरानी करती है, ये सारे इसके काम है। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल कनाडा में। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। नॉन प्रॉफिट मतलब इसका प्रॉफिट है वो यूज नहीं होता, तो ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। अब बात कर लेते हैं हम राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी के बारे में, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के बारे में। जैसे वर्ल्ड लेवल पे होती है वाडा, वैसे ही नेशनल लेवल पे होती है नाडा, इनके बारे में भी पता होना चाहिए। तो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 2005 में हुई थी। सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट है नाइनटीन एट्टी का, एटी नाइनटी का, अठारह सौ नब्बे का सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम के तहत इसे पंजीकृत किया गया था। तो ये एक सोसाइटी की तरह कार्य करती है। इसका उद्देश्य इसका उद्देश्य वही है, वाडा जो नियम बनाती है ना, जो वर्ल्ड की एंटी डोपिंग एजेंसी है, उसके नियमों को लागू करना, और ये भारत के लिए काम करती है। जो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी है नाडा, ये भारत के लिए काम करती है। भारत में जो भी खेल है उनमें अगर डोपिंग का यूज़ हो रहा है उसे रोकना, उसके लिए काम करना। ठीक है, कौन सी मंत्रालय के अंतर्गत आती है? युवा मामलों की और खेल मंत्रालय के अंतर्गत आती है। Ministry of youth affairs and sports के अंतर्गत ये आती है। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत ये आती है। उद्देश्य हमने बात कर लिया कि वाडा के नियमों को लागू करना, एजुकेशन को प्रमोट करना, रिसर्च को बढ़ावा देना, ये सारे इसकी उद्देश्य है। तो ये वाडा के बारे में देख लिया, नाडा के बारे में देख लिया। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो सुविधा पोर्टल के बारे में। क्यों सुविधा पोर्टल न्यूज़ में? न्यूज़ में इसलिए है कि इससे रिलेटेड कैंपेन एक्टिविटीज़ है, वो एप्लीकेशन है, वो बढ़ गई है, इसलिए न्यूज़ में हम बात कर लेते हैं सुविधा पोर्टल के बारे में। हमारा जो इलेक्शन है, इलेक्शन फ्री एंड फेयर होना चाहिए, ये हमारा गोल है। इलेक्शन फ्री एंड फेयर होना चाहिए, साथ ही साथ में ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। इसके लिए इलेक्शन में क्या होता है, कोई भी कैंडिडेट है या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जब वो चुनाव लड़ने जाती है तो उसको कैंपेन की आवश्यकता होती है, कई सारे पहले नियमों की आवश्यकता होती है, साथ ही साथ में उनको कार्यालय खोलने होते हैं, घर घर जाके प्रचार करना होता है, वीडियो वैन चलानी होती है, हेलीकॉप्टर है, वाहन है, इन सब की परमिट होने परमिट की आवश्यकता पड़ती है। अब ये परमिट कहाँ से लेगी? ठीक है, ऐसे तो परमिट लेने जाएगी इलेक्शन कमीशन से तो बहुत टाइम लगता है। तो इलेक्शन ने इसके लिए सुविधा पोर्टल बनाया ताकि किसी भी प्रकार की परमिट की आवश्यकता हो, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी है, कोई भी इंडिपेंडेंट जो मेंबर है उसको चुनाव लड़ रहा है, उसको आवश्यकता हो तो वहाँ जाके ये सारी परमिट ले सकता है। ठीक है, कोई रैलियाँ निकालनी है, कोई आपको कार्यालय खोलना है, प्रचार करना है, हेलीकॉप्टर, इन सबसे वाहन से समझ कोई भी परमिट लेनी है आप इसके थ्रू ऑनलाइन परमिट ले सकते हो, ये फायदा है इसका। अब इसमें इसे किसी किसने विकसित किया, डेवलप किया गया है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा इसे डेवलप किया गया है। उद्देश्य क्या है? फ्री फेयर और निष्पक्ष इलेक्शन होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होते हैं, इन सबको प्रमोट करने का ये काम करता है। अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी होती है, उनकी जो भी काम की आवश्यकता होती, जो भी उनको सुविधा फैसिलिटी की आवश्यकता होती, वो ये प्रोवाइड करने का काम करता है। तो सुविधा एक ऑनलाइन पोर्टल है जहाँ से जो भी पॉलिटिकल पार्टी है, जो भी चुनाव लड़ रहा है, वो इससे संबंधित परमिट लेने का काम करती है। तो इसमें परमिट दी जा सकती है, इसे ट्रैक भी किया जा सकता है। काफ़ी अच्छा पोर्टल है, तो इसके बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। तो ये हमारा होगा सुविधा पोर्टल के बारे में। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो यूएनएचआरसी के बारे में, United Nation Human Right Council के बारे में। क्यों न्यूज़ में अभी United Nation Human Right Council ने गाजा मतलब इजराइल और गाजा के मध्य जो वॉर चल रहा है, जो तनाव चल रहा है, उसके लिए सीज फायर एक एग्रीमेंट लेके आए थे, एक ठीक है प्रस्ताव लेके आए थे। इस प्रस्ताव के संबंध में ये था। अब इस प्रस्ताव को है ना तेईस देशों ने, अट्ठाईस देशों ने, सॉरी अट्ठाईस देशों ने इसका सपोर्ट किया कि इस प्रस्ताव को मान लिया जाना चाहिए। तेरह देश इसके खिलाफ थे, यूएसए भी इसके खिलाफ था और भी यूके है वो इसके खिलाफ था। कुछ देश जैसे कि चाइना, अफ्रीका, ठीक है, बांग्लादेश वगैरह इसके सपोर्ट में थे। भारत ने ना तो सपोर्ट किया ना पक्ष में लिया, भारत इसको ऑब्सटेन कर दिया और भारत ने कोई रीज़न भी नहीं बताया कि हम इसको क्यों छोड़ के जा रहे हैं, कोई रीज़न नहीं बताया। तो ये तो इसकी संबंधित न्यूज़ थी। अब आपको है ना मेंस के पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल होता है। पहले तो आपको यूएनएचएसआरसी के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, फिर गाजा और इसकी लोकेशन है इसराइल की, ये आपको पता होना चाहिए, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये इससे संबंधित मेंस में कोई एडिटोरियल भी आया तो हमारी वो एडिटोरियल का डिस्कशन है वहाँ पर ये कवर हो जाएगा। Telegram channel में आपको एडिटोरियल मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं, ये देखो इसराइल, इसका मैप नाइनटीन सेवेंटी, उन्नीस सौ सत्रह में इस प्रकार से था, उन्नीस सौ सैंतालीस ये अभी की स्थिति है। अभी यहाँ पर ये गाजा है, ये इजिप्ट है, ये जॉर्डन, ये सीरिया, ये लेबनान। तो ये इसराइल की आपको लोकेशन पता होनी चाहिए। यहाँ पर जेरूसलम है, यहाँ पर वेस्ट बैंक है, तो ये आपकी लोकेशन इसराइल की है वो पता होनी चाहिए। बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, डेफिनेटली क्वेश्चन बनेगा, ठीक है जी। अब हम बात कर लेते हैं, इनको सामूहिक रूप से पैलेस्टीन कहा जाता है। ये है ना ब्लैक वाला, इसको इसको सामूहिक रूप से पैलेस्टीन कहा जाता है, जो कि अलग देश की डिमांड कर रहा है, तो इसकी वजह से यहाँ पर तनाव भी चल रहा है। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है <clears throat> ये भी मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों न्यूज़ में अभी क्या हुआ है, देखो हमारे जो ऑनियन होते हैं प्याज, प्याज का देखो एक्सपोर्ट ज़्यादा किया जाता है भारत से। अभी क्या हुआ, दो हज़ार बात करें दो हज़ार तेईस से दिसंबर में भारत सरकार ने ऑनियन के एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया गया था। क्यों बैन लगा दिया? ताकि इसकी प्राइस ना बढ़े, और इसकी प्राइस नहीं बढ़ेगी तो हमारे जो कंज्यूमर है उनको जो प्याज है वो सस्ती रेट में मिल सकेगा, इसलिए इसको एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया था। बट कुछ देश है जैसे कि यूएई, इनके साथ में हमारे संबंध अच्छे, तो यहाँ पर एक्सपोर्ट किया जाता है प्याज, और एक्सपोर्ट किस कीमत पे किया जाता है इसको गवर्नमेंट तय करती है। यूएई में प्याज क्या किस रेट पर बेचे जाएंगे इसको गवर्नमेंट के द्वारा तय किया जाता है, इस कीमत पर ही बेचे जाते हैं। अभी कंसर्न का मुद्दा ये है कि यूएई में जो हम प्याज भेज रहे हैं उसको भेज रहे हैं दस या पंद्रह रुपये किलो, तो हमारे किसान को दस या पंद्रह रुपये मिल रहे हैं। यूएई की जो मार्केट होती है वहाँ पर ये बिक रहा है, यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये किलो बिक रहा है, तो हमें लॉस ज़्यादा, इसको प्रॉफिट किसको हो रहा है, यूएस के जो यूएई यूनाइटेड अमीर अमीरात के जो ट्रेडर हैं, लोकल ट्रेडर, प्राइवेट ट्रेडर, उनको फ़ायदा ज़्यादा हो रहा है, हमारे किसानों को नुकसान हो रहा है। ये कंसर्न का मुद्दा है। तो ये मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है।
नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है ये Indian express का आर्टिकल है। ये आर्टिकल बात करता है डीप फेक के बारे में और सेलो फेक के बारे में। तो इन दोनों के मध्य अंतर आपको पता होना चाहिए। पहले बात कर लेते हैं हम डीप फेक के बारे में। इसके बारे में आप सबने सुना भी होगा, बार बार न्यूज़ में रहता है। क्यों रहता है? इसमें क्या होता है, इसमें होता है ना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धिमत्ता की सहायता से व्यक्ति की दूसरी इमेज तैयार कर, जैसे कि ये चेहरा है मोदी जी का है, नीचे जो पार्ट किसी और का, कोई व्यक्ति कोई और बोल रहा होगा लेकिन वो एक्टिविटी कोई और कर रहा है। मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई की सहायता से व्यक्ति का चेहरा परिवर्तित कर देना, चेंज कर देना, उसकी वॉइस को चेंज कर देना, वो बोल कौन और रहा है सुनाई कुछ और दे रहा है। जैसे आपने कुछ टाइम पहले देखा होगा एक एक्ट्रेस थी, उनका जो चेहरा था वो चेंज कर दिया और ये कोई और थी बट चेहरा किसी और का लगा दिया गया। तो इससे क्या होगा, लोगों को लगा ये ओरिजिनल है। देखो डीप फेक में है ना इसकी पहचान भी नहीं होती, कई लोगों को लगा करता ये इनका ही होगा। अगर डीप फेक में अगर किसी की चेहरा चेंज कर दिया जा रहा तो पहचान भी नहीं आता। सोनाक्षी सिन्हा, आलिया भट्ट, कई एक्ट्रेस का चेहरा ऑलरेडी चेंज किया जा चुका तो पहचान भी नहीं आता कि ये इनका नहीं है। इस प्रकार का देखने को मिलता है डीप फेक। और डीप फेक किससे होता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई का यूज करके किया जाता है। इसका नुकसान क्या है, मोदी जी कुछ नहीं बोल रहे हैं फिर भी कोई ऐसी स्पीच वायरल कर दी जाती है तो लोगों को लगेगा ये मोदी जी बोल रहे हैं, तो इससे हेट बढ़ सकती है, सामुदायिक तनाव बढ़ सकता है, बहुत ज़्यादा बड़ा मुद्दा देखने को मिल सकता है। ये डीप फेक में होता है। और किसी व्यक्ति को आप है ना ऐसे प्रूफ कर सकते हो कि वो ऐसा कल्प्रिट है, किसी इमेज चेंज करके ऐसा कंटेंट भी बनाया जा सकता है, ऐसी नेगेटिव वीडियो भी बनाया जा सकते हैं जिसका नुकसान बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकता है। सेलो फेक के बारे में बात करें तो सेलो फेक है वो डीप फेक का उल्टा है। डीप का मतलब होता है गहरा, ऐसी टेक्नोलॉजी काफ़ी गहराई से हो, आप अंतर पता नहीं कर सकते हो। और सेलो के बारे में बात करें तो सेलो मतलब इतना गहरा नहीं है। जैसे कि मैं हूँ, मेरे को अच्छी एडिटिंग नहीं आती है, सिंपल सी बात है, मेरे को अच्छी एडिटिंग नहीं आती। अब मेरे को किसी की इमेज वो एडिट करनी तो मैं फोटो शूट है, फोटोशॉप है, इस तरह तरीके से कुछ एडिट करूँगा ताकि है ना अगर कोई ज़्यादा नॉलेज वाला बंदा है ना, व्यक्ति है, वो इसको ईजिली पहचान जाएगा ये डुप्लीकेट इमेज है। तो सेलो फेक है वो ज़्यादा उसमें टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं होती है, कोई व्यक्ति स्वयं से करता है, खुद से ही करता है, तो उसकी पहचान आसानी से की जा सकती। डीप फेक की पहचान आसानी से नहीं की जा सकती, सेलो फेक की पहचान आसानी से की जाती है। इसमें एआई का यूज़ नहीं होता है सेलो फेक में, डीप फेक में एआई का यूज़ होता है। और सेलो फेक है वो व्यक्ति खुद कर सकता है। जैसे कि अभी असदुद्दीन ओवैसी की एक स्पीच वायरल हो रही थी, बट वो डीप फेक नहीं था, उसमें सेलो फेक था, उसको आसानी से पहचान कर लिया गया लोगों ने कि ये झूठी है। वैसे ही अलग अलग प्रकार की जो इमेज वायरल होती है ना सेलो फेक से, उसका पहचान आसानी से होता है। तो सेलो फेक ईजी है काफ़ी, उसकी पहचान ईजी भी होती है, उसमें टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस नहीं होती, नॉर्मल टेक्नोलॉजी यूज़ होती है। डीप फेक में काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी होती है। तो ये दोनों में अंतर है। तो आपको सेलो फेक और डीप फेक दोनों के बारे में पता होना चाहिए। अब एक मुद्दा ये होता है, अगर ऐसे मुद्दे हैं, दोनों का नुकसान है, डीप फेक से नुकसान है, सेलो फेक से नुकसान है, तो भारत में इसके लिए कोई कानून वगैरह है क्या नहीं? भारत में कोई स्पेसिफिक इनको टारगेट करता वो कानून नहीं है, ना डीप फेक के बारे में ना सेलो फेक के बारे में टारगेट करता वो कानून नहीं है। भारत में जो IT act है ना उसमें कुछ प्रोविजन है वो इनको रेगुलेट करते हैं, तो उस वो प्रोविजन काफ़ी स्ट्रिक्ट नहीं है। ऐसे एक्ट बनाने की आवश्यकता है जो डायरेक्ट इनको टारगेट करे तो वो इनको रोका जा सकता है। साथ ही साथ में लोगों को अवेयर करना है, तो लोगों को पता होना चाहिए कि ये न्यूज़ फेक है कि नहीं है। साथ ही साथ में फैक्ट चेक के लिए भी कोई तंत्र होना चाहिए, कोई टूल होना चाहिए जो फैक्ट को चेक कर सके। इसके अलावा मीडिया को भी रोल निभाना चाहिए। मीडिया को अगर कोई फेक न्यूज़ है तो लोगों को बताना चाहिए ये फेक है कि नहीं है। मीडिया को तुरंत कार्रवाई नहीं करनी चाहिए। ऐसा बोला जाता है अगर कोई फेक न्यूज़ प्रमोट की जा रही तो उसे तुरंत आगे बढ़ा दिया जाए, बढ़ा दिया जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, कुछ टाइम रोकना है, उसका पता करना है, उसके बाद में उसे प्रमोट करना है या आगे भेजना नहीं बढ़ना है, वो उसके बाद में तय किया जाना चाहिए। तो मीडिया को अवेयर होना है, सरकार को इसके लिए आगे होना चाहिए, लोगों को थोड़ा फैक्ट चेक करके ही इस न्यूज़ को प्रमोट करना है या फिर किसके सेंटिमेंट हर्ट हुए उस पर एक्शन लेना है तो कुछ सोच समझ कर ही लेना है। अगर आप थोड़ा सोच के लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये गलत है, इसको आगे नहीं बढ़ाना है, इसको रोकना है। तो उसमें फैक्ट चेक की इंपॉर्टेंट भूमिका हो जाती। तो ये मेंस में भी इसके कुछ पॉइंट आप यूज़ कर सकते हो। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है पीआईबी की, की न्यूज़ है और ये न्यूज़ है वो अग्नि फोर मिसाइल से संबंधित, सॉरी अग्नि पी मिसाइल से संबंधित है। तो अब इसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं अग्नि प्राइम मिसाइल के बारे में। क्यों न्यूज़ में न्यूज़ में इसे भी लॉन्च किया है, टेस्ट किया है, इससे संबंधित है, न्यूज़ हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं। हम बात कर लेते हैं अग्नि प्राइम मिसाइल के बारे में। ये दो स्टेज, दो चरणों वाले एक मिसाइल है। इसमें ठोस प्रणोदक, प्रणोदक का मतलब होता है प्रोपेलेंट, तो इसमें सॉलिड प्रोपेलेंट का यूज किया जाता है। इसमें नेविगेशन भी होता है, इसमें गाइडेंस भी होता है, मतलब नेविगेट कर सकती है कहाँ जाना कहाँ नहीं जाना, और इसमें गाइडेड सिस्टम भी होता है ताकि जहाँ भी भेजा जाना उसको गाइड करने का सिस्टम भी होता है। रेंज याद रखना, इसकी रेंज 2000 किलोमीटर है। रेंज क्यों याद रखना, यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकती है। तो ये पहले दो स्टेज वाला ये याद रखना, दो स्टेज वाला सॉलिड, इसमें फ्यूल यूज हो रहा है, ठीक है, सॉलिड फ्यूल यूज हो रहा है, दो स्टेज वाला यूज हो रहा है। यूपीएससी कैसे क्वेश्चन पूछेगी बाद में हम देखेंगे, तब आपको पता चलेगा कि ये चीज़ें क्यों इंपॉर्टेंट है। तो दो स्टेज को याद रखना है, सॉलिड फ्यूल याद रखना है, रेंज 2000 किलोमीटर ये याद रखना है, surface to air, surface to surface missile है। देखो कोई भी मिसाइल है वो सरफेस टू सरफेस है कि नहीं, इसका पता कैसे करना है, उसके नाम से ही सिद्ध हो जाएगा। जैसे अग्नि है वो सरफेस टू सरफेस है, क्यों आग है ना वो सरफेस पर ही लगती है, तो सरफेस टू सरफेस है। त्रिशूल है, आप सतह पे खड़े रह के ऊपर फेंकोगे तो सरफेस टू एयर हो जाएगी। आकाश है, सतह पे खड़े रह के आकाश को देखेंगे तो सरफेस टू एयर हो जाएगी। इस प्रकार से आपको पता करना कि सरफेस टू सरफेस है या सरफेस टू एयर है, और इसके बारे में पता होना भी चाहिए। तो अग्नि सरफेस टू सरफेस यानी कि सतह से सतह में वार करती है, ठीक है। दूरी इसकी लंबी नहीं 2000 किलोमीटर है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। इसमें फ्यूल कौन सा है, दो चरणों वाला हो रहा है, ठोस फ्यूल यूज हो रहा है, ये भी आपको पता होना चाहिए। पैरामीटर अच्छे हैं, सिग्निफिकेंस बहुत ही ज़्यादा है, भारत की जो टेक्नोलॉजी उसको बूस्ट करेगा, जो हमारी कैपेसिटी है उसको बूस्ट करने का ये काम करेगा। तो ये अग्नि फोर के बारे में कुछ, अग्नि प्राइम के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा हमारा एक मिशन है जिसका नाम है integrated integrated guided missile development programme IGMD के बारे में। अब आईजीएमडी क्या है, इंटीग्रेटेड मिसाइल गाइडेड प्रोग्राम, ये क्या है, इसके बारे में बात करें। हिंदी मीडियम एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम आईजीएमडी, ये है ना हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी थे, उनके दिमाग की उपज है, यानी कि जो इनके जनन करता है, इनकी जो निर्माण किया गया था, इनकी उपज दी थी, वो एपीजे अब्दुल कलाम जी ने इनकी स्थापना करी थी। इसमें क्या होता है, इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो है भारत को है ना मिसाइल के क्षेत्र में सेल्फ सफिशिएंट बनाना, मिसाइल की प्रौद्योगिकी होती है, मिसाइल टेक्नोलॉजी, उसके क्षेत्र में भारत को आत्मनिर्भर बनाना इसका उद्देश्य है। इसमें पांच मिसाइल प्रणालियों को अपनाया गया है, ठीक है। इसमें पांच जो मिसाइल सिस्टम है उनको विकसित करने की आवश्यकता को पहचाना गया है। पांच कौन कौन सी मिसाइल है, दो हज़ार उन्नीस सौ तिरासी में से अपनाया गया था। पांच कौन कौन सी मिसाइल है, पांचों के बारे में बात करें तो पहली है पृथ्वी, ठीक है। पृथ्वी कम दूरी की है, कम दूरी की मतलब दो हज़ार किलोमीटर की होगी, ये आपको पता होना चाहिए। कम दूरी मतलब दो हज़ार किलोमीटर की होगी। पृथ्वी ये है ना, पृथ्वी मतलब सतह से सतह ही होगी, तो पृथ्वी सरफेस टू सरफेस है, बैलिस्टिक मिसाइल है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इस पर क्वेश्चन बनेगा। फिर अग्नि सरफेस टू सरफेस होगी, अग्नि सतह से सतह में लगनी, मध्यम दूरी यानी चार हज़ार किलोमीटर तक की होगी, ठीक है, सरफेस टू सरफेस मध्यम दूरी, फिर बैलिस्टिक मिसाइल है। त्रिशूल सरफेस टू एयर, ठीक है, सरफेस टू एयर है, कम दूरी की दो हज़ार किलोमीटर और मिसाइल है ये, ठीक है। आकाश मध्यम दूरी चार हज़ार किलोमीटर, आकाश है मध्यम दूरी चार हज़ार किलोमीटर, सरफेस टू एयर हो जाएगी, मिसाइल है। फिर नाग है, नाग कोई मिसाइल नहीं है, ये टैंक है एक जो मिसाइलों को नष्ट करता है, जो टैंकों को नष्ट करने वाली एक मिसाइल है। तो ये पांचों के बारे में पता होना चाहिए, पृथ्वी, अग्नि, नाग, आकाश, त्रिशूल, इन पांचों के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसको कैसे याद रख सकते हो, पाटन से याद रखते हो। पी का मतलब होता है पृथ्वी, ए का अग्नि, फिर टी का त्रिशूल, फिर ए का आकाश, फिर एन का नाग। तो पाटन से याद रख सकते हो कि ये मिसाइल कौन कौन सी है जो कि I G M D P programme उसके तहत आती है। तो ये मिसाइलों के बारे में पता होना चाहिए। फिर ये अग्नि मिसाइलों के बारे में, अग्नि वन, अग्नि टू, अग्नि थ्री, अग्नि फोर, अग्नि फाइव, अग्नि पी, अग्नि सिक्स, इसके बारे में, इसमें कौन कौन सी कितनी किलोमीटर यूज़ किए गए हैं, तो आप देख लो इसकी ये रेंज है, यहाँ तक यूज़ हो सकती है। ये हाईएस्ट है वो सात हज़ार किलोमीटर है, वो अग्नि सिक्स है, ठीक है। अग्नि पी कहाँ तक है, ये हज़ार दो हज़ार है। और अग्नि फाइव कहाँ तक है, ये पाँच हज़ार से आठ हज़ार। तो अग्नि फाइव और अग्नि सिक्स है वो ही पाँच हज़ार से आठ हज़ार के बीच में, बाकी इससे कम है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि हमारी हाईएस्ट है वो अग्नि सिक्स है और अग्नि फाइव है, बाकी जो अग्नि वाली है वो पाँच हज़ार से कम है, चार हज़ार से कम है, ये चीज़ें पता होनी चाहिए। फ्यूल कौन कौन सा यूज हो रहा है, किसी में ड्यूल हो रहा है, सिंगल हो रहा है, ड्यूल हो रहा है, थर्ड हो रहा है, फोर्थ हो रहा है, फर्स्ट एक सिंगल किसी में यूज़ नहीं हो रहा है, यानी किसी में सॉलिड है, सॉलिड लिक्विड है, सॉलिड लिक्विड गैस है, तीनों फॉर्म में हो रहा है, बट ऐसा कोई भी नहीं है ओनली जिसमें लिक्विड यूज़ हो रहा है या ओनली गैस यूज़ हो रहा है या ओनली सॉलिड हो रहा है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, इस पर क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। तो ये I M G programme पृथ्वी, आकाश, नाग, त्रिशूल और अग्नि, इसके बारे में हम देख चुके हैं ऑलरेडी। फिर मिसाइल में किस प्रकार से इसे लॉन्च किया जाता है ये भी देख चुके हैं। और ये देखो एरिया सबसे ज़्यादा अग्नि फाइव के द्वारा कवर किया जाता है, इसके बाद में अग्नि सिक्स यहाँ तक आ जाएगी, तो यहाँ तक एरिया कवर किया जा सकता है, ठीक है जी। अब यूपीएससी ने ये क्वेश्चन पूछा था, अग्नि फोर के बारे में पूछा था कि ट्रू स्टेटमेंट कौन सी है। तो आपको पहले अग्नि है वो सरफेस टू सरफेस है, ये तो हमें पता है अग्नि सरफेस टू सरफेस है। अब देखो इसके बारे में दोनों के बारे में पता नहीं है, दो दूसरी स्टेटमेंट हमें पता नहीं कि दूसरी स्टेटमेंट है क्या। अब तीसरी के बारे में हमने सोचा, सोचा क्या है, हमारी कोई भी मिसाइल है अभी तक सात हज़ार प्लस नहीं है, एक देखा था अग्नि सिक्स है, बट वो अभी डेवलप नहीं है, तो सात हज़ार प्लस भारत की कोई मिसाइल है नहीं, ठीक है। तो तीसरा स्टेटमेंट है ना वो गलत हो जाएगा, क्योंकि सात हज़ार तक अभी नहीं है। दूसरे के बारे में हमें पता नहीं, पहले के बारे में थोड़ा बहुत कंफ्यूज है। तो देखो तीसरा गलत कर दो, तीसरा कहाँ कहाँ है, यहाँ तीसरा गलत है, यहाँ तीसरा गलत है, तीसरा गलत है, इसका मतलब है ये तीन स्टेटमेंट गलत हो गए, तो हमारे पास ऑप्शन है वो पहला आ जाएगा। तो ऐसे आप है ना इसको एलिमिनेट करके भी उत्तर निकाल सकते हो कि तीसरा हमें पता है कि तीसरा गलत है, भारत के पास में सात हज़ार किलोमीटर की कोई रेंज वाली है नहीं, ठीक है, सिक्स है लेकिन सिक्स अभी तक आई नहीं है, तो ये तीसरा गलत हो जाएगा, तीनों चले जाएगी, तो आंसर हमारा पहला बनेगा। इस प्रकार से आप आंसर निकाल सकते हो। इसलिए आपको रेंज पता होनी चाहिए, किस प्रकार की मिसाइल है, थोड़ा बहुत आइडिया होगा तो आप आंसर दे सकते हो। ये देखो हमारा पहला आंसर सही हो जाएगा ये रेंज के बारे में। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो एनएमसी के बारे में। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी कुछ जजमेंट दिया है, इससे संबंधित न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, हम एनएमसी के बारे में बात कर लेते हैं। ये देखो न्यूज़ की सुप्रीम कोर्ट ने कुछ कुछ डॉक्यूमेंट इनसे मांगे जो इन्होंने दिए नहीं है, इससे संबंधित हम इसके बारे में नहीं देखेंगे, हम न्यूज़ के बारे में बात कर लेते हैं। उससे पहले कुछ आर्टिकल है, देखो कोई भी शिक्षण संस्था खोल सकता है, इससे संबंधित उसका अधिकार है, तो इसलिए अधिकारों के बारे में हमने आर्टिकल भी दे रखे। ये फंडामेंटल राइट के बारे में बात करते हैं। कुछ फंडामेंटल राइट जो सिटीजन को भी है और फॉरेनर को भी है और एनिमी एलियन होता है उनको भी है, तो ये ये आर्टिकल है, ये इन दोनों को प्राप्त है। फिर ये जो आर्टिकल है पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस, ये ओनली हमारे सिटीजन को प्राप्त है। पंद्रह किसके बारे में बात करते हैं ये आपको पता होना चाहिए, और ये ग्राउंड भी पता होना चाहिए, ठीक है, किन किन ग्राउंड के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। फिर इक्वलिटी है, फिर ये जो छः इसमें अधिकार दिए गए हैं, फिर उनतीस है, तीस है, ये आर्टिकल है, ये ओनली हमारे सिटीजन को ही प्राप्त है, तो ये भी पता होना चाहिए आपको। फिर बात करते हैं नेशनल मेडिकल कमीशन के बारे में, एनएमसी के बारे में बात करते हैं। एनएमसी सबसे पहले इसकी स्थापना 2019 में एक एक्ट के द्वारा हुई थी। कौन सा एक्ट था? राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग अधिनियम, ठीक है, इंग्लिश मीडियम इसका एक्ट का नाम पता होना चाहिए, नेशनल मेडिकल कमीशन एक्ट 2019, 2019 एक्ट है, इसके तहत इसकी स्थापना हुई थी। इसका मतलब है ये एक वैधानिक बॉडी है, स्टेचरी बॉडी, क्योंकि एक्ट के द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। इससे पहले कौन सी संस्था थी? इससे पहले भारतीय चिकित्सा परिषद, ठीक है, इंग्लिश मीडियम। इससे पहले कौन सी संस्था थी? Medical council of India, MCI, इससे पहले संस्था थी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। क्या काम करती है? देश भर में जो एजुकेशनल है ना, मेडिसिन, मेडिकल एजुकेशनल है और मेडिकल जो पर्सनल है उनको रेगुलेट करने का काम करती है। जो भी मेडिकल से संबंधित रेगुलेशन है उनको मान्यता देती है, उनको रेगुलेट करती है, उनको रजिस्ट्रेशन करती है, उनकी निगरानी करती है, ठीक है, किस प्रकार से वो काम कर रहे हैं, ट्रेनिंग सही से कर नहीं रहे, इन सब के बारे में ध्यान रखती। साथ ही साथ में मेडिकल के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर होती है, बुनियादी ढांचा है, वो बनाने का भी काम करती है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ठीक है। कितने मेंबर होते हैं इसमें? टोटल थर्टी थ्री मेंबर है। ये तो चीज़ें पता नहीं होनी चाहिए, इतना तो डिटेल में कोई पूछेगा भी नहीं, थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। स्थापना स्टेचरी बॉडी है, स्थापना कौन से एक्ट के तहत की थी, काम क्या करती, हेडक्वार्टर क्या है, थोड़ा बहुत आपको आइडिया है तो आपको अगर क्वेश्चन पूछा जाता तो आंसर दे दोगे। अब हम बात कर लेते हैं ठीक है, इसके तहत एक और संस्था आती है, ये संस्था है ना इसके ऊपर काम करती है। पहले इसके अंतर्गत जो बोर्ड है उसके बारे में देख लेते हैं। ये बोर्ड किसके अंतर्गत आते हैं? ये चिकित्सा सलाहकार परिषद, परिषद मेडिकल एडवाइजरी काउंसिल होती है, medical advisory council MAC, MAC है, एनएमसी है, ये इक्वल है। इसका काम क्या है? इसका काम रेगुलेट करना है, ठीक है, रेगुलेट करना, साथ ही साथ में स्टैंडर्ड यानी मानक तय करना, किस प्रकार से कोई कॉलेज चलेगी, यूनिवर्सिटी चलेगी, ये किसका काम है? ये मैक का काम है, ठीक है। और ये एनएमसी के बारे में बात करते हैं, ये रेगुलेट करने का काम करती है, ये स्टैंडर्ड सेट करती है, ये रेगुलेट करती है, ये इन दोनों के बारे में पता होना चाहिए। तो ये दोनों अलग अलग है, चिकित्सा सलाहकार परिषद और राष्ट्रीय जो नेशनल मेडिकल काउंसिल है, ये दोनों अलग है। देखो ये नेशनल मेडिकल काउंसिल एमएनसी अलग है, और हम बात कर लेते हैं, ये देखो इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए, ये दोनों मेडिकल एडवाइजरी काउंसिल, ये दोनों अलग अलग है, इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये जो एनएमसी है ना, ये क्या काम करती है? एक मंच प्रदान करती है। किसके लिए मंच प्रदान करती है? कि केंद्र शासित प्रदेश है, राज्य है, उनमें जो मेडिकल काउंसिल है वो किस प्रकार से उसमें स्टैंडर्ड क्या होगी, किस प्रकार से उसमें ट्रेनिंग दी जाएगी, उन सब के बारे में स्टैंडर्ड सेट करने का काम है मेडिकल एडवाइजरी काउंसिल के द्वारा किया जाता है। इसके अंतर्गत चार बोर्ड होते हैं, अंडर ग्रेजुएट, फिर ग्रेजुएट, ये सारे बोर्ड होते हैं। इनके बारे में ज़्यादा डिटेल में याद रखने की जरूरत नहीं। कार्य याद रखना, इसका कार्य होते हैं स्टैंडर्ड सेट करना और जो मान्यता दी जाती है उनको नियमित करने का काम ये करती है। यहाँ से ये देख लो, यहाँ पे भी लिखा हुआ है एनएमसीए नेशनल मेडिकल कमीशन, फिर नेशनल एडवाइजरी काउंसिल मैक, फिर एसएससी सर्च सिलेक्शन कमेटी, फिर इसके अंतर्गत पांच चार बोर्ड आ जाते हैं, चार बोर्ड है एनएमसी के अंतर्गत आता है। मैक क्या करती है? मैक स्टैंडर्ड सेट करती है, मानक बनाती है, ठीक है, मानक बनाती है किस प्रकार से पढ़ाया जाएगा, स्टैंडर्ड सेट करते है वो मैक के द्वारा किया जाता है। ये रेगुलेट करने का काम करती है एनएमसी रेगुलेट करने, और ये सर्च करने का काम करती है किस प्रकार से स्टाफ है, कहाँ से आएगा, वो सारा काम है सर्च सिलेक्शन कमेटी के द्वारा किया जाता है। तो इन तीनों में अंतर पता होना चाहिए, इन तीनों के बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो किसके बारे में? एशिया प्रशांत संयुक्त राष्ट्र आर्थिक सामाजिक आयोग के बारे में, Asia Pacific United Nation Economic Social Council Asia Pacific, इसके बारे में पता होना चाहिए। यूनेस्केप के बारे में पता होना चाहिए। यूनेस्केप क्या है, न्यूज़ में क्यों है? इन्होंने अभी एक रिपोर्ट जारी की है इसलिए न्यूज़ में, और ये रिपोर्ट है उन्नीस सौ सैंतालीस से ये हर वर्ष जारी करते जा रहे हैं। तो इस रिपोर्ट के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए कि एशिया प्रशांत आर्थिक सामाजिक सर्वेक्षण रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है, यूनेस्केप के द्वारा जारी की जाती है। इसके बारे में बात करें यूनेस्केप के बारे में, हेडक्वार्टर कहाँ है? बैंकॉक थाईलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी, उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी, तब इसका नाम अलग था। इस पुराने नाम के बारे में आपको याद नहीं रखना, नए नाम के बारे में आपको पता होना चाहिए। नया नाम क्या है? उन्नीस सौ चौहत्तर में इसका नया नाम रखा गया था, ये स्केप यानी यूनेस्केप है, इसका नया नाम रखा गया था। कार्य क्या करती है? कार्य वही सभी सरकारी जो मुद्दे हैं, सामाजिक मुद्दे हैं, उनकी समीक्षा करना, उनके लिए प्लेटफॉर्म का काम करना। सदस्य कितने? तिरपन सदस्य हैं, नौ एसोसिएट मेंबर है, भारत इसका सदस्य है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो एक रिपोर्ट के बारे में पता होना चाहिए।
फिर <clears throat> नई बॉडी है उसके बारे में पता होना चाहिए, काम क्या करती है वो पता होना चाहिए थोड़ा बहुत, और मेंबर कितने हैं ये पता होना चाहिए। तो ये आर्टिकल था हमारा यूनेस्केप के बारे में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है इरेज क्रॉसिंग के बारे में। न्यूज़ में महत्वपूर्ण है नहीं, न्यूज़ क्यों है कि इसराइल ने कुछ मान्यता वगैरह दे दी, ठीक है, हम मैं थोड़ा बहुत डिटेल में समझाता हूँ, न्यूज़ एक बार छोड़ो। ये इसराइल है, ठीक है, यहाँ पर ये गाजा है, अब इस पर अटैक हो रहा है, ठीक है। अब कुछ कोई देश है वो इनकी हेल्प करना चाहता है, तो अब उनको इसराइल में आना होगा, तो वो कैसे आएंगे? तो इसराइल में एक पैलेस है जिसका नाम है इरेज क्रॉसिंग, ठीक है। ये जो पैलेस है यहाँ पे इनको अपॉइंटमेंट दे दी, अनुमति दे दी है कि कोई भी अगर गाजा की मदद कर सकता है तो इस पॉइंट के थ्रू वो आ सकता है, वो गाजा की मदद कर सकता है, उसको जो भी सहायता देनी वो दे, दे सकता है। तो इरेज क्रॉसिंग एक पॉइंट है। अब ये पॉइंट कहाँ पर है? इसे बीट हनोन भी नाम से भी जाना सकता है, इसको बीट हनोन इस नाम से भी जाना जाता है, बीट हनोन के नाम से भी। कहाँ पर है ये? उत्तरी गाजा पट्टी है ना, यहाँ पर ये है, उत्तरी गाजा पट्टी पर है। यहाँ पर एक बंदरगाह भी है, असोद बंदरगाह, जिसका इस्तेमाल करके यहाँ पर इसको मदद पहुंचाई जा सकती है, ठीक है। तो इसराइल और उत्तरी गाजा पट्टी के बीच में एक बॉर्डर है, क्रॉस बॉर्डर बॉर्डर है, जिसे इरेज क्रॉसिंग कहा जाता है या बीट हनोन कहा जाता है। बीट हनोन या इरेज क्रॉसिंग दोनों में से कोई भी न्यूज़ में हो, कोई भी क्वेश्चन में हो, आपको याद रखना है ये इसराइल और गाजा पट्टी के बीच में। यहाँ पर लोग हैं, जॉर्डन है, मिस्र है, इनमें जो है ना, इनमें जाए बिना इसराइल में जा सकते हैं। यहाँ पर जॉर्डन है, इनमें जाए बिना यहाँ पे इसराइल में जा सकते हैं, इसके लिए इसे परमिट किया गया। और भी कुछ क्रॉसिंग है, जैसे कि राफा क्रॉसिंग है, ये मिस्र और गाजा के बीच में, ठीक है। फिर क्रम अबू सलेम क्रॉसिंग है, इनके बारे में भी पता होना चाहिए ये क्रॉसिंग कहाँ से, ये इसराइल से संबंधित क्रॉसिंग है, ठीक है। तो इरेज क्रॉसिंग के बारे में आपको पता होना चाहिए, प्लेस एंड न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्वेश्चन आ सकता है। फिर बात कर लेते हैं इरेज क्रॉसिंग के बारे में, से, इसके बारे में प्रतिभूति अपीलीय अधिकरण के बारे में, यानी कि सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल के बारे में। क्यों न्यूज़ में है, इनके नए जो ऑफिसर है वो अपॉइंट किए गए हैं, न्यूज़ हमारे लिए महत्वपूर्ण है नहीं। पहली बात देखना किसने अपॉइंट किया, ये चीज़ केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने अपॉइंट किया है। तो इसको अपॉइंट कौन करता है, फाइनेंस मिनिस्ट्री द्वारा अपॉइंट किया जाता है, ये चीज़ पता होनी चाहिए। इनके जो भी अधिकारी होते हैं उनको फाइनेंस जो मिनिस्ट्री उनके द्वारा अपॉइंट किया जाता है। अब सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी security board of exchange act है ना, भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड अधिनियम लाया गया था नाइनटीन नाइन्टी टू, उन्नीस सौ बानवे का अधिनियम है, सेबी अधिनियम, सेबी एक्ट, इसके तहत इसकी स्थापना की गई थी सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल की। इसके मतलब इसके तहत स्थापना की गई थी, एक अधिनियम के तहत स्थापना की गई थी। इसका मतलब ये एक वैधानिक निकाय है, यानी स्टेचरी बोर्ड है, वैधानिक निकाय है। कार्य क्या करता है, सेबी है, ठीक है, security and appellate board of India, फिर पेंशन है, पी एफ आर डी ए, ठीक है, भारतीय बीमा विनिमय प्राधिकरण इड्राई, इन तीनों को रेगुलेट करता है। सेबी को रेगुलेट करता है, इसके जो भी आदेश होते हैं ना, रेगुलेट करना में सेबी कोई भी आदेश देती है, किसी को इसके आदेश के खिलाफ जाना है तो वो कहाँ जाएगा, सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल में जाएगा। पी एफ आर डी ए के कोई आदेश है उसके खिलाफ किसी को जाना है तो कहाँ जाएगा, वो सेट में जाएगा। फिर इड्राई के आदेश के खिलाफ किसी को जाना है तो वो कहाँ जाएगा, सेट में जाएगा। तो ये पता होना चाहिए कि इन तीनों के आदेशों के खिलाफ किसी को अगर अपील करनी है तो वो सेट में जाएगा। सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल, देखो अपील इसके नाम में भी है, अपीलेट यानी अपील, किसी के खिलाफ अपील में जाना है तो यहाँ जा सकते हो। तो इन तीनों के खिलाफ अपील में जाना है तो यहाँ पे जा सकते हो। एक वैधानिक बोर्ड है, इस एक्ट के बना तहत बना था, कौन से एक्ट के तहत बनाया गया था, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड है, अधिनियम 1992 उन्नीस सौ बानवे का, इसके तहत इसे बनाया गया था। काम हमने देख लिया। इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। और कितने मेंबर होते हैं? मेंबर के बारे में ज़्यादा आपको पता होना चाहिए। न्यायिक मेंबर होते हैं, तकनीकी मेंबर होते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल के बारे में देख लिया। फिर बात कर लेते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट के बारे में। न्यूज़ में है, न्यूज़ में इन्हें कुछ हमारे लिए महत्वपूर्ण है नहीं, क्योंकि यहाँ पर कार्गो वगैरह बहुत ज़्यादा रुके थे तो न्यूज़ नहीं है। हम बात कर लेते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट के बारे में। कहाँ पर ये पोर्ट? ये पोर्ट है कोलकाता में। पहले इसका नाम था कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट था, अब इसका नाम बदल के श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कर दिया गया। ये भारत का सबसे पुराना पोर्ट है ना, उसमें से एक है। भारत के जितने भी ऑपरेटिंग पुराने पोर्ट हैं उनमें से एक है। तो भारत का सबसे पहला या पुराना ऑपरेटिंग पोर्ट है। कब इसकी स्थापना की गई थी? 1870 में इसकी स्थापना की गई थी। ये एकमात्र रिवराइन पोर्ट है, यानी नदी पर बनने वाला एकमात्र मेजर नदी पे, वैसे छोटे मोटे तो कई सारे पोर्ट हो गए, जो मेजर पोर्ट होते हैं उनके बारे में बात करें तो एकमात्र रिवराइन पोर्ट यानी एकमात्र नदी जो मेजर पोर्ट है वो है। ठीक है, कहाँ पर है ये? हमें कोलकाता में देख लिया। और इसको रेगुलेट किसके एक्ट के तहत किया जाता है? महा महापतन न्यास अधिनियम है, इसके तहत इसे रेगुलेट किया जाता है। मेजर पोर्ट रेगुलेशन एक्ट है, इसके तहत इसे रेगुलेट किया जाता है। मंत्रालय कौन कौन सा आता है इसके अंतर्गत? जो मंत्रालय रेगुलेट करता है वो जलमार्ग मंत्रालय, पोत पतन मंत्रालय, वो उसको रेगुलेट करने का काम करते हैं। ठीक है जी, तो ये आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। ओल्डेस्ट पोर्ट ऑपरेटिंग पोस्ट है, इस एक्ट के तहत इसे रेगुलेट किया जाता है। और रिवराइन, ओनली रिवराइन पोर्ट है जो कि रिवर पर है, बेस्ड है, ओनली भारत का एकमात्र पोर्ट है। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है प्रोजेक्ट आकाश तीर के बारे में। न्यूज़ में क्यों है? इसे इंडियन आर्मी के द्वारा अपनी जो है उसमें शामिल किया गया है आकाश तीर को, और इससे क्या होगा, हमारा जो एयर सिस्टम है, हमारी जो कैपेसिटी है वो बढ़ेगी। तो इसके बारे में न्यूज़ में हम बात कर लेते हैं आकाश तीर के बारे में। आकाश तीर इंडिजीनियस स्वदेशी रूप से बनाया गया है, इसको भारत में ही बनाया गया था, यानी स्वदेशी रूप से बनाया गया था। अति आधुनिक क्षमता है इसमें, जो क्षमता है आज की क्षमता काफ़ी एडवांस इसमें टेक्नोलॉजी है। तो ये हमारे क्या, हमारे जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसे मजबूत करेगा, भारत का जो सिस्टम है उसे मजबूत करेगा। किसने बनाया? इसे भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के द्वारा बनाएगा और वायुमंडल की जो सिस्टम है उसको एकीकृत करने का काम करेगा, उसको मजबूत करने का काम करेगा। तो ये आर्टिकल था हमारा प्रोजेक्ट आकाश तीर के बारे में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो खंबात की खाड़ी के बारे में, गल्फ ऑफ खंबात के बारे में। न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है कि इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा यहाँ पे कुछ एव्यूकेट वगैरह किया गया, तो न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। हम बात कर लेते हैं खंबात की खाड़ी के बारे में। खंबात की खाड़ी कहाँ है? ये गुजरात का मैप है, ठीक है। यहाँ पर ऊपर कच्छ की खाड़ी है, यहाँ पर है खंबात की खाड़ी, यहाँ पर अरब सागर है, यहाँ पे गुजरात का है, सूरत वगैरह डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर ये खंबात की खाड़ी है। तो गल्फ ऑफ खंबात कहाँ है? इसे गल्फ ऑफ कॉम्बे कैम्बे भी जाना जाता है खंबात की खाड़ी को। और ये अरबियन सी से है, गुजरात के सौराष्ट्र जो पेनिनसुला है उसको गुजरात से अलग करता है। यहाँ पर रिवर कौन कौन सी? नर्मदा, तापी, माही, साबरमती, वो यहाँ पर आके डिस्चार्ज होती है। ये रिवर है ना, रिवर के बारे में आपको पता होना चाहिए। नर्मदा, तापी, माही, साबरमती रिवर इसमें डिस्चार्ज होती है। एक फेमस अर्पण साइट है लोथल, वो वो, वो यहीं पर सिचुएटेड है।
तो ये लोथल साइट के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो पर्पल जेलीफिश के बारे में। तो ये विशाखापट्टनम का जो तट है वहाँ पर ये जेलीफिश देखी गई, जिसे जेलीफिश ब्लूम भी कहा जाता है। इसके कारण काफ़ी नुकसान हुआ है, काफ़ी जहरीला होता है। जेलीफिश के बारे में बात करें तो ये पहले तो बढ़ती क्यों है, पर्पल जेलीफिश बढ़ती क्यों है? अगर जो वाटर का टेम्परेचर है, टेम्परेचर बढ़ जाता है तो वहाँ पर इसकी जो प्रेजेंस है वो बढ़ जाती है। तो ये जो है ना पर्पल जेलीफिश, जिसे पेलिगिनिया नोटुलस कहा जाता है, ये दुनिया के जो ट्रॉपिकल रीजन होते हैं जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होता है वहाँ पर ये पाई जाती है। इसे बायोल्यूमिनेसेंट भी कहा जाता है, यानी कि ये अंधेरे में भी रोशनी पैदा कर सकती है। ठीक है जी, ये इससे नुकसान बहुत ज़्यादा, अगर किसी को डंक मार दे तो है ना आपको डायरिया हो सकता है, अत्यधिक पेन हो सकता है, उल्टी भी हो सकती है, और भी कई सारी बीमारियां हो सकती है, जैसे कि गंभीर प्रकार की एलर्जी हो सकती है जिससे जान भी जाने का खतरा हो सकता है। तो ये हमारा आर्टिकल पर्पल जेलीफिश के बारे में था। नेक्स्ट फणगिरी के बारे में। फणगिरी क्या है? फणगिरी एक जगह है, और ये जगह कहाँ पर है फणगिरी? फणगिरी है वो तेलंगाना में। तेलंगाना में एक जिला है सूर्यपीठ, वहाँ पर ये फणगिरी जगह है जो कि इक्ष्वाकु काल से है और यहाँ पर कोई भंडारण वगैरह खोला गया, इसलिए न्यूज़ में फणगिरी के बारे में बात करें तो फणगिरी का मतलब होता है सांप के समान फण वाली एक आकार की पहाड़ी, सांप के जैसा फण होता है, ऐसे आकार की पहाड़ी है जिसे फणगिरी कहा जाता है। ये बौद्धिक स्थल है, यहाँ भी भगवान बुद्ध का है ना वो पहले से हैदराबाद से 110 किलोमीटर दूर है। ठीक है, यहाँ पे बौद्ध के कई चैत्य, ग्रह, विहार, कई सारी चीज़ें यहाँ पर मिली है। ठीक है, यहाँ पे ब्राह्मी जो लिपि मिली है उससे पता चलता है कि सातवाहन और इक्ष्वाकु जो पीरियड था उससे भी ये संबंधित है। और यहाँ पर तोरण द्वार भी मिला है। तोरण द्वार मिलने से ये पता चलता है यहाँ की बौद्ध के महायान और हीनयान दोनों संप्रदाय से ये संबंधित है। तो ये फणगिरी से संबंधित है। फणगिरी जगह है जो कि कहाँ तेलंगाना में, इससे बारे में आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर कुछ बौद्ध साइट भी है और यहाँ पर बौद्ध के हीनयान और महायान दोनों से संबंधित है। तो ये फणगिरी के बारे में पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट जो हमारा पर्सन और न्यूज़ में है वो है लक्ष्मण नायक जी। लक्ष्मण नायक जी जो कि ट्राइबल लीडर थे, इसके बारे में इनके बारे में बात करें तो इनका जन्म है वो उड़ीसा में हुआ था। उनमें उड़ीसा की भूमिया कम्युनिटी इनमें इनका जन्म हुआ था। काफ़ी गांधीवादी थे और पीसफुल बिलीव करते थे। इन्होंने कंट्रीब्यूशन के बारे में बात करी तो इन्होंने सत्याग्रह था ना, इंडिविजुअल सत्याग्रह यानी व्यक्तिगत सत्याग्रह, इनमें भूमिका निभाई थी। क्विट इंडिया मूवमेंट में इन्होंने भूमिका निभाई थी। गांधी जी से काफ़ी प्रेरणा थी, मतलब प्रेरणा ली थी और डू और डाई, करो या मरो का जो नारा था उसको काफ़ी आगे बढ़ चढ़ के बढ़ाया था। इन्होंने चरखे को प्रमोट किया था और प्रिंसिपल थे स्वराज को, उसको बढ़ावा दिया था। ये क्रेज है, लीडरशिप को प्रमोट करते हैं। तो ये पूरे आर्टिकल हमारा लक्ष्मण नायक जी के बारे में था। आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.